दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखेंगे dmi finance पर कैसे लोन अप्लाई करते हैं और उस पैसे को अपने बैंक में कैसे ट्रांसफ़र करते हैं। दोस्तों, dmi finance और samsung कंपनी एक साथ मिल करके लोन प्रोवाइड कर रहे हैं। तो इस वीडियो में हम बिल्कुल लेटेस्ट प्रोसेस में सीखेंगे कि इस पर लोन अप्लाई करके उसे बैंक में कैसे ट्रांसफ़र करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको dmi finance application download करना होगा। आप चाहें तो samsung वेबसाइट पर भी जा करके अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ डीएमआई एप्लीकेशन पर अप्लाई करेंगे। तो इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे, उसके बाद ओपन करेंगे। अब ओपन करेंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे इसके फैसिलिटी के बारे में बताया जाता है। जस्ट यहाँ कंटिन्यू विथ मोबाइल नंबर पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे। उसके बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके नंबर पर चार अंक का ओटीपी आता है, ओटीपी को यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद ये ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाएगा। अब ओटीपी डाल करके वेरीफाई करते हैं तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले ही हमें बता दिया जाता है कि आप यहाँ पर कितना तक का लोन ले सकते हैं। जैसे यहाँ पे बताया जाता है कि दस हज़ार से लेकर आठ लाख तक का लोन ले सकते हैं। जब भी आप अपना लोन ले लेंगे और इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो यहाँ योर लोन पर क्लिक करके आप अपना लोन देख सकते हैं कि आप यहाँ से कितना तक का लोन लिए हैं। तो चलिए यहाँ पे हम लोन अप्लाई करेंगे। तो स्टार्ट योर लोन एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप अपना पिन कोड नंबर डालेंगे। उसके बाद नेक्स्ट। अब नेक्स्ट करेंगे तो पैन कार्ड का डिटेल देना होगा। तो यहाँ पे आप अपना फुल नेम डालेंगे, जो आपके पैन कार्ड पे नाम है वही नाम देना है। यहाँ पे पैन कार्ड नंबर, उसके बाद नेक्स्ट। उसके बाद यहाँ पे हमसे एम्प्लॉयमेंट टाइप पूछेगा। तो अगर आप कहीं पे जॉब करते हैं तो सैलरीड पर्सन, अगर आपका खुद का बिजनेस है तो सेल्फ एम्प्लॉयड। तो मैं जिनका लोन अप्लाई कर रहा हूँ वो सेल्फ एम्प्लॉयड है, उनका खुद का शॉप है। तो यहाँ पे मैं बिजनेस पर क्लिक करूँगा। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे हमसे मंथली इनकम पूछेगा। तो आप महीना में जितना भी पैसा कमाते हैं अपना मंथली इनकम यहाँ पे भरेंगे। उसके बाद नेक्स्ट। उसके बाद यहाँ पे आप अपना डेट ऑफ बर्थ भरेंगे। उसके बाद नेक्स्ट। उसके बाद यहाँ पे हमसे एड्रेस पूछेगा। तो जहाँ पे भी आप रहते हैं वहाँ का हमें पूरा एड्रेस देना होगा। तो यहाँ ऐड एड्रेस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे सभी एड्रेस ऐड करेंगे। अब एड्रेस ऐड करते हैं तो ये हमसे पूछता है कि जहाँ पे आप रहते हैं उस घर के आप ऑनर हैं या फिर आप रेंट पे रहते हैं। तो इस पर क्लिक करके चूज करेंगे। तो जैसे ही ये घर इनका ही है तो हम यहाँ पे ऑनर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब नेक्स्ट करते हैं तो यहाँ पे हमसे पूछता है कि जो आप एड्रेस दिए हैं इस एड्रेस पर आप कब से रह रहे हैं। तो अगर आप जन्म से ही यहाँ पे रहते हैं तो यहाँ पे आप अपना डेट ऑफ बर्थ भर देंगे। उसके बाद नेक्स्ट।
उसके बाद यहाँ पे हमसे पूछता है कि आप क्या बिजनेस करते हैं, तो आप जो भी बिजनेस करते हैं उसका नेम यहाँ पे दे देंगे। अगर आपका कोई खुद का शॉप है उसका भी नाम दे सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट, अब नेक्स्ट करेंगे तो जहाँ पे भी आप जॉब करते हैं या फिर बिजनेस करते हैं वहाँ का आपको एड्रेस देना होगा। तो अगर आप घर पे ही रह करके बिजनेस करते हैं तो घर का एड्रेस दे देंगे, नहीं तो अगर आप दूसरे जगह कहीं पे रहते हैं तो वहाँ का एड्रेस दे देंगे। तो यहाँ ऐड एड्रेस पर क्लिक करेंगे और उसका सभी एड्रेस ऐड करेंगे। अब जैसे ही एड्रेस ऐड करेंगे तो यहाँ पर देखिए हमारे लिए लोन अप्रूव हो गया है। यहाँ पर पूरे आठ लाख तक का मैं लोन ले सकता हूँ। तो यहाँ पर दस हज़ार से लेकर आठ लाख के बीच में आपको जितना भी लोन चाहिए यहाँ पे चूज कर सकते हैं। दोस्तों ये लोन अमाउंट आपके सिबिल स्कोर पे डिपेंड करता है, तो हो सके आप इसमें अप्लाई करें तो किसी का ज़्यादा और किसी का कम भी हो सकता है। तो यहाँ पर दस हज़ार से आठ लाख के बीच में आप चूज करेंगे कि कितना पैसा लेना चाहते हैं। तो ये आपके ज़रूरत के ऊपर है, आपको जितना भी पैसा लेना हो आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। तो चलिए मैं जिनके लिए लोन अप्लाई कर रहा हूँ उनको अराउंड पचास हज़ार से साठ हज़ार रुपये तक का ज़रूरत है, तो यहाँ पर उतना अमाउंट मैं सिलेक्ट करता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट करता हूँ। अब नेक्स्ट करेंगे तो आपके नंबर पर फिर से एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद सबमिट एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे। अब सबमिट एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमसे कुछ देर वेट करने के लिए बोलेगा। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि आपको 90 सेकेंड तक वेट करना होगा, हम आपके डॉक्यूमेंट को चेक करके बताएंगे कि आपको लोन मिलेगा या नहीं। तो यहाँ पे कुछ देर वेट करेंगे। अब जैसे ही कुछ देर वेट करेंगे तो यहाँ पर देखिए सक्सेसफुल हमारा लोन अप्रूव कर दिया गया है। यू आर अप्रूव्ड, आप यहाँ पे अप्रूव्ड हैं। यहाँ पर लोन लेने के लिए बताया जा रहा है कि ये तीन स्टेप है, इसे आपको कंप्लीट करना होगा। तो सबसे पहले कंफर्मेशन आइडेंटिटी, मतलब आपको केवाईसी करना होगा। तो जस्ट यहाँ स्टार्ट केवाईसी पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप अपना आधार कार्ड नंबर डालेंगे। उसके बाद नेक्स्ट करेंगे। उसके बाद आपके नंबर पर छः अंक का ओटीपी आता है, ओटीपी डाल करके सबमिट करेंगे तो केवाईसी सक्सेसफुल कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद इसको हमें परमिशन देना होता है ताकि ये लोग हमारे आधार कार्ड का सभी डिटेल ले पाएँ। अब अलाउ करते हैं तो सक्सेसफुल हमारा केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे हमें बैंक अकाउंट ऐड करना होगा। जिस बैंक में आप लोन का पैसा लेना चाहते हैं उसी बैंक को यहाँ पे ऐड करेंगे। उसी बैंक से आपको ई मैंडेट भी करना होगा, मतलब जो भी हमारा ईएमआई का पैसा है वो हमारे बैंक से अपने आप ही कटता रहेगा। तो जस्ट यहाँ सेटअप बैंक डिटेल पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपका लोन अमाउंट दिखेगा। यहाँ पर हमसे बोला जाता है कि आप ई मैंडेट किससे करेंगे। आप नेट बैंकिंग से कर सकते हैं और डेबिट कार्ड से। नेट बैंकिंग अगर आपके पास है तो इसी से कीजिएगा, इसे करते हैं तो काफ़ी ईजी हो जाता है। तो मैं यहाँ पे नेट बैंकिंग को सिलेक्ट करूँगा। यहाँ पे बैंक का नेम सिलेक्ट करेंगे, bank type, account number, IFSC code और यहाँ पे बैंक के पासबुक पे जो भी नेम है वो नेम डालेंगे। उसके बाद नेक्स्ट करेंगे। उसके बाद आप अपने नेट बैंकिंग का यूजर आईडी पासवर्ड डाल करके लॉगिन करेंगे तो ई मैंडेट भी कंप्लीट हो जाएगा। चलिए मैं ई मैंडेट कंप्लीट करता हूँ। उसके बाद यहाँ पर देखिए ई मैंडेट भी सक्सेसफुल कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे हमें लोन एग्रीमेंट साइन करना होगा।
तो यहाँ पर देखिए प्रोसेस का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपके लोन का सभी डिटेल आ जाएगा, आप इसको अच्छे से देखेंगे। अगर आप इस पैसे को अब आप अपने बैंक में लेना चाहते हैं तो जस्ट टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे, उसके बाद प्रोसीड। अब प्रोसीड पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए सक्सेसफुल बताया जाता है कि कुछ ही देर में आपका पैसा आपके बैंक में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। तो अब आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, अब आपको कुछ देर वेट करना है। यहाँ पर मुश्किल से 30 मिनट तक वेट करते हैं तो आपका अमाउंट आपके बैंक में सक्सेसफुल ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। तो दोस्तों ये तरीका है, इस तरीके से इस एप्लीकेशन पर लोन अप्लाई कर सकते हैं और उसे अपने बैंक में भी ले सकते हैं।